नमस्ते फ्रेंड्स, जब भी कोई त्यौहार आता है तो हम हमेशा घरों में मिठाइयाँ बनाते हैं। तो होली का त्यौहार आए और घर में कुछ न बने, ये तो हो ही नहीं सकता। और गुजिया होली के त्यौहार पे ही बनाई जाती है, इसके बिना तो होली अधूरी सी लगती है। तो आज मैं किचन में बना रही हूँ मावा और सूजी की गुजिया। तो मैंने आधा किलो मैदा ले लिया है, इसमें मोयन डाला है। ये देखिए आराम से इसके लड्डू बन रहे हैं। और मोयन के लिए मैंने घी लिया है, आप भी घी लीजिए। ये देखिए घी न तो ज़्यादा पतला होना चाहिए और न ही थोड़ा सा गाढ़ा होना चाहिए, बीच का होना चाहिए। और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी लेके आटा गूंदना है। आटा टाइट ही गूंदना है, पतला नहीं गूंदना है। और थोड़ा थोड़ा पानी लेकर इसको धीरे धीरे करके आटा गूंद लेना है, तो इसको टाइट ही रखना है। फ्रेंड्स, अगर कुछ बातों का थोड़ा सा ध्यान रखा जाए तो न तो हमारी गुजियाँ फटेगी और नहीं और न ही ज़्यादा हार्ड बनेंगी। तो मोइन थोड़ा अच्छा सा डाले तो हमारी गुजिया अच्छी बनेंगी। तो मैंने इसमें आधी कटोरी इसमें मोइन डाल दिया है। इसको थोड़ा टाइट ही आटा गूंदूँगी। और थोड़ी इन कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालना, नहीं तो नरम आटा गूंद जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है हिसाब से और इसको आटा, आटे को थोड़ा टाइट ही रखना है। और जब थोड़ा सा ये आटा हमारा अच्छी तरह से गूंद जाए तो हम क्या करेंगे कि इसको ढक के रख देंगे, थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। इसको तो रख देते हैं और बाकी का सामान तैयार कर लेते हैं। तो इसको अच्छे से ढक के रख दें। अब हम गुजिया भरने के लिए बाकी का मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने ले लिया है, कुछ बादाम लिए हैं जिन्हें रोस्ट करना है और दो चार इसमें काजू भी हैं। तो इनको मैं एक चम्मच घी डालकर उसको गर्म करके फिर इसको थोड़ा सा रोस्ट करूँगी, ज़्यादा नहीं करना है, ये जल्दी तैयार हो जाते हैं। तो धीरे धीरे करके इन्हें मीडियम फ्लेम पर धीरे धीरे थोड़ा भूनना है। जब ये भुन जाएँ तो इनको निकाल देना है और फिर बाद में ड्राई फ्रूट्स में आप चाहे जौन से ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, इसमें काजू बादाम के साथ किशमिश भी डाल सकते हैं और पिस्ता भी डाल सकते हैं, तो आपको जो अच्छा लगे वो डाल सकते हैं। यहाँ काजू और थोड़े से बा, बादाम ही डाल रही हूँ और अब इनको रोस्ट हो गए हैं, इनको निकाल लेते हैं और अब सूजी को भून लेते हैं। तो सूजी को भूनने के लिए उसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा उसमें खुशबू आने लग जाए और कलर चेंज होने लग जाए, बस इतना सा भूनना है और उसको भून लेते हैं। और जब ये काजू ठंडे हो जाएँगे तो हम इसे मिक्सी में, अगर आपको थोड़ा मोटा ही अच्छा लगता है तो आप वैसे कूट सकते हैं और बिल्कुल बारीक करना है तो फिर मिक्सी में आप पीस सकते हैं। तो मैं इनको बिल्कुल बारीक करूँगी। अब एक चम्मच घी और चढ़ा के इसमें और फिर हम सूजी को भून लेते हैं। सूजी को कम ही भूनना है, ज़्यादा नहीं, कलर चेंज नहीं करना है, थोड़ा सा ब्राउन कलर करना है इसको धीरे धीरे करके ना।
जब हमारी सूजी तैयार हो जाए तो हम इसको तो निकाल देंगे साइड में। और फिर ये देखिए, बस इतना सा ब्राउन करना है, ज़्यादा इसको ज़्यादा नहीं भूनना है, इसको निकाल लेंगे। और अब इसी बर्तन में हम मावे को भी थोड़ा सा भून लेंगे। तो इसको तो सूजी को तो मैं निकाल रही हूँ और इसी के बर्तन को मैं दोबारा से गैस पे चढ़ा के और फिर ये करीबन मैंने 500 से 600 ग्राम के करीब इसमें मावा लिया है। ये होम मेड मावा है जिसे मैंने घर पे ही तैयार किया है। इसे धीरे धीरे बिल्कुल कम फ्लेम पर धीरे धीरे इसको भूनना है। मावा आप चाहें तो बाज़ार से ले सकते हैं, लेकिन मैंने ये घर पे बनाया है तो घर का बना मावा शुद्ध होता है, इसलिए मैंने घर पे बनाया है इसको। ये देखिए बिल्कुल भुन गया है, इस ये घी छोड़ने लग गया है तो अब गैस को बंद कर देते हैं और इसको धीरे धीरे करके इसी में ठंडा होने देते हैं। जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तो फिर हम इसमें खांड मिलाएँगे। गर्म में नहीं मिलाना है, सूजी को भी ठंडी करनी है और मावे को भी ठंडा करना है। अगर गर्म में डालेंगे तो फिर हमारी जो खांड हम इसमें डालेंगे ना, वो पिघलने लग जाएगी। तो इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे थोड़ी देर के लिए और सूजी को भी थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे। ये देखिए, थोड़ी देर में हमारा मावा ठंडा हो गया है और अब इसको सूजी में मिलाकर ऊपर से मीठा डाल देते हैं। तो मीठा डालने के लिए आप चाहें तो चीनी को बारीक मिक्सी में पीस के डाल सकते हैं और यह ऐसे खांड आती है। ये देखिए, बारीक आती है, इसको भी आप डाल सकते डाल सकते हैं। तो मैं दो कटोरी इसमें डाल रही हूँ। और अगर आपको मीठा कम लगे तो थोड़ा सा चख के देख लेना है। तो दो कटोरी डाल के मैं अच्छी तरीके से हाथ से इसमें सारे मसाले में मिला दूँगी। और ये वो काजू बादाम थे, उनका मैंने पीस लिया था तो उनको भी अब इसमें डाल देंगे। अब इस स्टेज पर आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं, किशमिश भी डाल सकते हैं, आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो वो भी डाल सकते हैं। तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अब इसको हाथ से अच्छी तरीके से मिला लेना है। बस एक बात ध्यान रखनी है कि ये सामान हमारा ठंडा होना चाहिए, गर्म नहीं होना चाहिए। गर्म होगा तो फिर मीठा डालेंगे तो फिर वो पानी छोड़ने लग जाता है मीठा, इस वजह से। तो मैंने बिल्कुल ठंडा करके फिर इसमें खांड मिला रही हूँ तो ये आराम से इसमें मिल रहा है। अब मसाला हमारा तैयार हो गया है, अब करते हैं गुजिया की तैयारी। तो इधर जो हमने आटा रेस्ट करने के लिए रखा था वो देखिए अब कितना सॉफ्ट सा हो, हो गया है, चिकना हो गया है पहले बीच। अब इसमें हम थोड़ा सा लोच लगा के थोड़ा सा इसको और सॉफ्ट कर लेंगे और थोड़ा सा घी लगा के हाथ में और फिर इसको थोड़ा सा सॉफ्ट करेंगे और फिर इसकी एक लोई बनाएँगे लंबी सी।
ये देखिए बिल्कुल चिकना हो गया है और हार्ड थोड़ा सा टाइट ही रखना है ये तो लेकिन थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है। बिल्कुल उस जिस तरीके के लिए गुजिया चाहिए सेम उसी तरीके का बन गया है और इसमें से थोड़ा सा आटा लेकर हम लोइयाँ बनाएँगे और बाकी के आटे को हम वापस ढक के रख देंगे। आप चाहें तो गीला कपड़ा करके फिर उससे ढक के रख दीजिए क्योंकि ये सूखना नहीं चाहिए। ये मैं उसी बर्तन से ढक रही हूँ इसको और अभी इस आटे की बना लेते हैं लोइयाँ। तो इसे पतला पतला करके या या फिर वैसे हाथ से बना सकते हैं ऐसे करके और फिर चक्कू की सहायता से छोटी छोटी लोइयाँ काट लेंगे या फिर हाथ से तोड़ सकते हैं। तो मैं चक्कू से ही काट के फिर बना रही हूँ। तो इससे क्या रहेगा कि साइज़ का अंदाज़ा रहेगा। तो मैं चक्कू से छोटे छोटे लोइयाँ काट के फिर ही पूरियाँ बनाऊँगी। ये देखिए, ऐसे काट सकते हैं आप। इनको काट के फिर लोइयाँ बनाना है और एक एक करके इनमें मसाला भरना है। तो इन सबको काट लिया है मैंने। अब इनको एक एक करके लोइयाँ बना के रख लेना है। तो आप चाहें तो एक एक करके लोई बना के फिर मसाला भर, पूरी बेल के मसाला भर सकते हैं या फिर इतने को सारे एक साथ लोइयाँ बनाकर फिर रख सकते हैं। लेकिन बस ये ध्यान रखना है कि हमारा आटा सूखना नहीं चाहिए, वो गीले कपड़े से ढका हुआ होना चाहिए। तो मैंने ये पाँच छः मैंने लोइयाँ बना के रख ली हैं और अब इसके एक लोई से पूरी बेलनी है। तो पूरी इतनी मोटी, न तो ज़्यादा पतली बेलनी है, न ही मोटी बेलनी है, बिल्कुल पूरी साइज़ के जैसे बेलनी है। ये देखिए, इतना मोटा होना चाहिए। तो मैं, मैंने ये बेल ली है और अब इनको आप या तो हाथ से मसाला भर सकते हैं। ये देखिए इतनी पतली होनी चाहिए। तो या फिर सांचा आता है गुजिया के लिए। तो देखिए मेरे पास सांचा है तो मैं इसमें लगा के और फिर भर रही हूँ। तो इसको वो पूरी को इस पर सेट कर देना है और थोड़ा सा बीच में से दबा देना ताकि हम मसाला भरें तो आराम से आ जाए। तो मसाला हमें न तो इतना ज़्यादा भरना है, न ही इतना कम भरना है, मीडियम भरना है ताकि हम इसका ढक्कन लगाएँ तो फिर ये आराम से बंद हो जाए। अब क्या करना है, वैसे तो ये फटेगी नहीं, लेकिन अगर आपको फिर भी लग रहा है कि फटने का चांस है तो थोड़ा सा इसके किनारे पे पानी लगा दें ऐसे करके। अब पानी लगाने से क्या होगा कि अच्छी तरह से चिपक जाएगा और ये फटेगी नहीं बीच में से, और जो साइड में आटा है उसको हम हटा देंगे। अब ये देखिए कितनी अच्छी गुजिया बनकर तैयार हुई है। ये देखिए बिल्कुल सेम उसी तरीके से, बिल्कुल भी कहीं से भी डिजाइन नहीं बिगड़ा है, बहुत अच्छी तरीके से बन गई है। अब इसी तरीके से हम दूसरी लोई लेकर फिर आटा हम इसकी भी पूरी बेल लेंगे। तो पूरी बेलते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना है कि न तो इसमें तेल लगाना है और न ही आटा लगाना है, बस पूरी को ऐसे घुमाते हुए उठा के और ऐसे घुमा देना है और फिर उसको बेलना है। और उस पूरी की साइज़ इतनी बड़ी तो होनी चाहिए कि वो सांचे में आराम से आ जाए। तो ये देखिए बिल्कुल ऐसे, और इसका कोई ज़रूरी नहीं है कि ये गोल आकार में ही हो, किसी भी तरीके से बन जाए, लेकिन ये सांचे में फिट हो जाना चाहिए। तो इसमें मसाला भर के हम इसको पानी लगाकर थोड़ा सा फिर हम इसको बंद कर देंगे तो हमारी गुजिया बनकर बिल्कुल तैयार हो जाएगी।
ये देखिए, इसको अच्छी तरीके से थोड़ा सा दबाव देना है और फिर साइड में जो आटा है उसको हटा देना है। इसको हटाकर फिर इसको खोलना है। तो ये देख लीजिए कि गुजिया का बिल्कुल हमारी बिल्कुल अच्छी तरीके से गुजिया बनकर तैयार हो गई है। तो इसी तरीके से सारी गुजिया हमें बना लेनी है। एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर आपकी गुजिया नहीं बनी है सही ढंग से, मसाला कहीं से निकल रहा है तो उसको तले नहीं, नहीं तो वो अगर वो तेल में खुल जाएगी तो सारा मसाला हमारा ख़राब हो जाएगा। ये देखिए मैंने ये गुजिया बना ली है और अब मैं घी में बना रही हूँ। आप चाहें तो तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन गुजिया घी में ज़्यादा अच्छी लगती हैं क्योंकि त्यौहार साल में एक बार आता है तो उसे अच्छी तरीके से ही उसका सामान बनाना चाहिए। तो मैं तेल तेल की जगह घी काम में लेती हूँ अधिकतर। तो गैस की फ्लेम को पहले तो तेज़ रखना है और जब गुजिया उसमें डाल दें तो लो से मीडियम रखना है, बिल्कुल कम नहीं रखना है, नहीं तो हमारी गुजिया है जो बीच में ढंग से नहीं बनेगी। और इसलिए इसकी गैस की फ्लेम को थोड़ा ध्यान ही रखना है। तो शुरू में डालते टाइम तो गैस की फ्लेम को हाई रखना है और जब ये डाल दें तो फिर लो से मीडियम रखना है। और आपकी गुजिया फिर थोड़ा सा गुजिया को डालने के बाद इस, इसको हिलाना नहीं है, थोड़ा टाइम हो जाए उसके बाद इसको धीरे धीरे हिलाना है, नहीं तो गुजिया हमारे खुलने का डर है। लेकिन फिर भी अगर आपको लग रहा है कि इस समय आपकी कोई गुजिया खुलने वाली है, मसाला बाहर निकलने वाला है, तो उस गुजिया को पहले ही बाहर निकाल दें। अगर वो खुल जाएगी तो पूरा मसाला घी में मिल जाएगा और हमारी सारी गुजिया ख़राब हो जाएँगी। तो इस बात का ध्यान रखना है। और इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने पर इन्हें निकाल दीजिए। देखिए कितनी अच्छी गुजिया बनकर तैयार हुई हैं। इनको ज़्यादा लाल नहीं करना है, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन ही निकालना है। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इनमें। अब सेम तरीके से दूसरा पावा भी हम इसमें डाल देंगे। तो गैस की फ्लेम को फिर से तेज़ करना है और फिर इनको डाल देना है। फिर डालकर फिर हमारे गैस को लो से मीडियम रखना है और धीरे धीरे जब थोड़ा टाइम हो जाए तो इनको थोड़ा थोड़ा करके हिलाना है और पलट देना है। इनको अलट पलट के सेक लेना है और इस तरीके से हमारी गुजिया तैयार हो जाएँगी। अगर आपको मे, मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए, अपना फीडबैक देते रहिए। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो कीजिए और देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरीके से हमें सारे गुजिया को बना लेना है। हमारी से ये गुजिया बन गई हैं तो मैं इनमें से आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से गुजिया बनकर बन तैयार हुई हैं। इनको अच्छी ये देखिए कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है। ये बिल्कुल भी नहीं टूट रही है और थोड़ा सा दबाव देने पर ही फिर ये आराम से टूट रही हैं। तो देखिए कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो कृपया मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।